सभी को जैसिरम, जैहो केदारनाथ आज न्यूब प्लोक से फिर सब का स्वागत है मेरी चैनल अरजून सिंग चोहन पे दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको स्री केदारनाथ मंदीर के पीछे ये जो 12 फीट जो पत्थर है काहा आया कव आया कैसे है विस्तरित जानकाड़ी इस पत्थर के वाड़े में दोस्तों मैं आपको देने जारो इस वीडियो में उत्त्राखन में मजूद रुद्र प्रयाग जीले में स्री केदारनाथ हिंदों का सबसे मुखे तिर्थ अस्तलों में से एक है लेकिन जून जुन 2013 में यहां प्रकृतिक ने कुछ ऐसा कहड़ मचाया इतनी खतरनाक बाड़ियां आई थी कि हजारों लोगों ने अपनी जान लगातार होई बाड़िस और ग्लेसियर के पिघलने से आई पाड़ ने हजारों घड़ों को बरबाद कर दिया लेकिन इतना होने के बाब जूद जमतकार कहिया कोइंसिडेंस उस दिन केदारनाथ का ये मंदिर उस विनासकारी बाड़ से बच गया लेकिन कैसे क्या सिर्फ एक पत्थर एक मंदिर को विनासकारी बाड़ से बचा सकता है ऐसे कई सारे सवालों का जवाब जाने के लिए इस वीडियो को अंतक विना इसकीप किये हुए जरूर देखें दोस्तों ये जो सामने जो पत्थर देख रहे हैं इसी पत्थर के बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ 2013 में आई उस प्रलकारी बाड़ में कुछ ऐसा हुआ कि इस मंदिर के पास एक ऐसा पत्थर आ पहुँचा जिसने इस मंदिर को बचाने में मुख्य भूम का निभाई हुआ यूँ कि जब बाड़ का पानी मलवे के साथ छेतर में आया तो उस पानी में कुछ एक बहुत बड़ा पत्थर यहां आया और इस मंदिर के पास आकर रुक गया जिससे इस मंदिर की दिवार पर तेजी से टकराने वाले पानी का दवाब कम हुगा और मंदिर के दोनो पहाओ में भी मंदिर से 10 से 12 फीट की दूरी पर रुका और इस पत्थर का आकर ठीक उतना ही था जितना इस मंदिर के पिछले हिससे का है मतलब अगर मंदिर की रचना दच्छिन दिशा में ना होकर अगर किसी और दिशा की तरफ होती तो साइध इस मंदिर का बच्पना मुम्किन नहीं था और 2013 में आई आपदा में ये मंदिर बड़बाद हो गया होता इस मंदिर के मजबूती के पीछ एक और बड़ा कारण है इसके निर्मान में इस्तमाल किया गया पत्थर कहा जाता है कि पत्थर कहीं और से इस जगह पर लाया गयत है क्योंकि इस मंदिर के आसपास इस इलाके में ऐसे पत्थर मजूद ही नहीं है पत्थर खास इसलिए है क्योंकि तापमान में होने बाले बदलाओ का इन पर कोई असर नहीं होता है यह मंदिर लगभा 400 सालों तक बढ़ के नीचे ठका हुआ था जिसके दोरान यह पत्थर सुरच्छित रहा रहा है दोस्तों यह सामने नंदी बैल देख रहा है जो किदारनाथ मंदीर के जस्ट सामने है मंदीर वस्तू सिल्प यह मंदीर एक 6 फीट उंचे चोकार चबुत्रे पर बना हुआ है मंदीर मुक्य भाग पर मंडप और गडब गरी के चार और प्रदचेन पत है बाहर प्रांगर में नंदील बैल वाहन के रूप में बिरजमान है मंदीर का निर्मान किसने कराए इसका कोई परमाने को उलेक नहीं मिलता है कहा जाता कि इस मंदीर का जिनोधार आधी संक्राचार ने करवाया था मंदीर को तीन भागों में बाटा जा सकता पहला गडवगरी, मध्यभाग, सवामंडव, गडवगरीदी के मगद में भगमान स्रीक्यदार रिष्टवर का स्वयंभू में जोतिलिंक इस्थित है दोस्तों ये सामने से जो देख रहे हैं, ये लोग पुना से 20 टीम आये थे सचीन जी और उनके पूरा पीस टीम आये थे स्रीक्यदार रिष्टवर का सब्सक्राइब दासने अड inim сов को देख रहे हैं, हम लोग के दार नात के दर्सन करने आये हुए हैं काफी ज़्यादा है दोस्तों काफी ज़्यादा ये लोग देख रहे हैं, यहाँ पर आये हुए हम लोग, काफी ज़्यादा 2013 में दोस्तों जब बाढ़ आई थी तो ग्लेसियर पी घलने के साथ साथ जब पानी जब आये था बाढ़ का पानी तो इतना बड़ा पत्थर जो है मंदीर के पीछे भाग में 10 से 12 फीट के दूरी पर आके रुख गया था और सोचने बाली बात यह है कि मंदीर में टकराया न इसी के बगल से पानी बाढ़ का निकल गया और दोस्तों यह मंदीर बच गया था यही पत्थर तब से पूजा किया जाता है 2013 में जून में दोस्तों विनास्टकाडी बाढ़ा था और एक पचरे का दूसरा कारण भी है दोस्तों क्योंकि इसका जो तच्छीन दिसा में दोस्तों जो मुख जो रहता है पूरव या पच्छीम की तरफ लगता है लेकिन केदारनाथ को मंदीर का मुख जो है दच्छीन की तरफ है और यहां का मौसम काफी ज्यादा ठंधा बाड़ी सजाता है जब भी यहां आए दोस्तों तो ठंधा कपरा रेंकोटका का सब जाते तो सबसे पहले आप रेजिस्ट्रेशन करवाले रेजिस्ट्रेशन करवाने का ठंधा का कपरा ले लिजे और बाड़ीस का जितना समान हो सके वो ले लिजे दोस्तों चड़हा या ट्रैकिंग या पैदल यात्रा सोन प्रियाग से स्री केदारनाथ की दूरी दोस्तो 17 किलो मीटर है, टोटल 22 किलो मीटर की चड़ाई करना है वीडियो कैसा लगे, लाइक, सेर, कमेंट जरूर करे जैसरी के दारनाथ, मैं दोस्तों जून का महीना का लास्ट में गया था